नवस्कार साथियों आप लोग देख रहे होंगे कि जो आपकी एक किलास ने कवर की जा रहे हैं ये आपकी UPSC यानि कि सिविल सर्विस और आपकी स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रहे हैं और आप में से बहुत सारे लोगों का एवी सवाल रहता है क्या एक किलासें वंडे एकजाम के लिए भी मात्पूर्ण हो सकती हैं तो देखिए आप लोग जिस भी एकजाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने कुर्शन्स पेपर उठा के देख लिजे आप लोग और आप ल लोग बहुत ही विस्तार से इन कलासों को कवर कर रहे हैं और इसे पहली आपने देखा होगा कि हम लोग ने भारत का जो इतिहास है उसको भी बहुत विस्तार से कवर किया उए और ये प्रिलिम्स का जो सिलिवर्स रहता है ना कवर नहीं हो जाता है और पिछली क्लास में आपने देखा होगा कि हम लोग ने ब्रहमंड के बारे में बात किया हुआ था तो आप देख एक प्लेलिष्ट सोची बना देखी है आपकी UPSC and State PCS Prelims Special Classes के नाम से तो उसमें सभी क्लास हैं आपको मिल जाएंगी और एक एक क्ला आपकास में हमें सौर मंडल के बारे में बात करनी है और इसमें आप देखते हैं कि सुरी भगवान रहते हैं उसके चारों तरफ आप लोग ग्रह देखते हैं गूमते रहते हैं देखिए पितवी भी हमारा गूमता रहता है बुद्ध भी आप देखते होंगे सुक्र भी द पुछ बिवस्तिक परिवारों में बटे हुए है, और पितिक परिवार में एक बड़ा पिधीवतित्तारा होता है, जिसे सूरे कहते हैं, एक तरह ऐसे अपने परिवार से आप लोग तोलना कर सकते हैं, आपने देखा होगा कि एक आप लोग देखने को मिलता होगा, उसके ब चुरे माता है और आकस में अनगिनत सौर मंदल हैं तो आप भी तो देखते हैं कि आपकी आसपास भी तो अनेक परिबार देखने को मिलते हैं सुरी का भी एक सौर मंदल है और इसमें पितवी सेथ 9 ग्रह आप लोगों यौद देखने को मिलेगे ग्रह के उग्रे हजारों छुद्ध ग्रे और असंग उलकाएं अनेक पुछलतारे निहारिकाएं देखने को मिलेगी और गुरुत्वा करसंड सक्ती द्वरा यह सब अपने अपने परिवार के से बंदे होते हैं असूर इन सब का केंद्र है और यह सब सूरी के चारों और परिक्मा करते रहते हैं अब आप देखे परिवार से कोई मेंबर नहीं बंदा हुआ है तो वो तूट जाता है क्या हो जाता है तो यहां एक बात हुई है उल्ले कुगा है यहां कि सो गुर्त्वा करसंड बल जो आप देखे इने एक दूसरे से बांदे रहता है एक आप लोग ने नियम सुना होगा निउटन का नाम सी यह सुने होगा आप लोग इसने कहा था ब्रहमंड में पदार्थ का पितेक कड़ पितेक दूसरे कड़ को अपनी ओर आकरसित करता है और इसे इस सरवव्यापी आकरसंड बल को ही गुर्त्वा करसंड बल कह देते हैं ठीक है और इसी कारान आप देखे अपने परिबार से जुड़े रहते हैं यहां यह का आप लोगों को चित्र भी दिखाई दे रहा होगा अपनती अक्ष अभी नती अक्ष और अक्षिय तल यह आप देखें कि अगर आप लोग देखें इसमें तो आप लोगों को देखने को मिलेगा ओपर उठा हुआ तल अपनती तल या अपनती अक्ष कहते हैं और नीचे दसा हुआ यह देखेंगे आप लोग इसे क्या कहा देते हैं? अभी नदी अक्ष कहा देते हैं. और अक्षीय तल की बात करें, तो आप इसे देखेंगे. अक्षी तल का कहने का मतलब सीधा सा है कि क्या है? वह तल जो किसी तल के दो अंगों के बीच के कौण को समदुई भाजित करता है अक्षी तल कहलाता है तो ये भी आप लोग याद रुखिएगा सबसे पहले हम लोग सूरी भागवान के बारे में बात करते हैं सन के बारे में बात करते हैं इसमें यह आप लोग देखिएगा यह हमारी व्यारी पित भी है और इसी में आप लोग महादीब देखते हैं और हम लोग निवास करते हैं तो यह थी आप लोगों को एस इस सूरिं आप लोगों को देखने को मिलेगा इसी के वारे, मैं हमें सबसे पहले जानना है तो सूरि की बात करें तो शूरि एक तारा है जो पेकास अउसमा प्यदान करता है यानि कि आप देखें कि जो हमें लोग उजा देखते ना, लाइट देखते ना, उजाला देखते ना, यह हमें सूरी से ही मिलता है, गरह पर अपना कोई गरह का अपना उस्मा नहीं होती है, यह आप लोग जाने होगा, और वजन पितवी से आप देखेंगे कितना है, तीन ल 30 गुना अधिक बड़ा है आपका कौन? सूरी भगवान और इसका ब्यास आप देखेंगे तो 13,92,000 किलो मीटर इसका ब्यास है ये चोटे-चोटे कॉईंट है कई बार आप देखते हैं कि वंडे जाम में पूंच लेता है तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए और जो पितवी के ब्यास से आप देखेंगे 109 गुना जानदा है हमारी पितवी सूरी की तुल्ला में बहुत छोटी है समझे है? इसकी सरचना अधिकतर वास्पी है जो हाइटोजन और हीलियम गैसों का है यानि कि इसकी अधिकतर सरचना बास्प के द्वारा बनी हुई है जिसमें हाइडोजन आप देखेंगे हीलियम आप लोगों को देखने को मिलेगे सघंत पितवी की सघंता से कम है और सूरी के केंद का ताप 2 करोड डिगरी सेंटीगेट से अधिक है और सतय पर तामन देखें तो आप देखेंगे 6000 डिगरी सेंटीगेट आप लोगों को देखने को मिलेगा आप लोग सोची अगर आप सोची कि पूरा का पूरा अगर उसका ताप नीचे आ जाए तो हम लोग आप देखें कब भसम हो जाएंगे जलकर राख हो जाएंगे मालू भी नहीं चलेगा छोटा साब देखें कई गोना छोटा सूरी का जो पिकास रहता वो पित्वी तक पहुंचता है और सूरी की मद्दभाग अर्थात पिकास मंडल के ऊपर इसका वर्ड मंडल होता है और यहां अतेंत तप्त गैसों की आधी सूर गेहन की समय देखी जा सकती है और यह परी ज्वाला तप्त गैसों की आधी सूर की तरह सताय से उठती हुई लपेटों द्वारा बनती है सूर से उठती हुई तप्त ज्वालाओं कुसौर उर्जा कहते हैं और सूरी की सतय पर धब्बे जलती हुए गैस के खोल हैं जिनका तामान आप देखेंगे 4800 यानि कि 4800 डिग्री सेल्टीगेट होता है और धब्बे में मद्द का भाग पिछाया यानि कि और चमकती हुए किनारे उपछाया कहलाते हैं और इन धब्बों का पता गैलीलियो ने आई यूटी डी गैलीली था और इनका जनम 15 परवरी 1564 में हुआ था और 8 जन्वरी 1642 में इनकी डैथ हो गई थी एक खागोल सास्तरी थे बहुत एक विज्ञानी थे इंजिनियर भी थे ठीक है तो यहने भी याद रखिएगा और इन्हें इसलिए जाना जाता है बिसलेशनाता गती सेलता सूर केंदिये गती की आउलोकन समंदी खागोल विज्ञान से जुड़े रहे हैं इसके छेत में उनने काम किया था सूरी का जो भाग आँखों से दिखाई देता है उसे हम लोग प्रिकास मंदल कहते हैं जो हम लोग अपनी आँखों से देख लेते हैं उसे प्रिकास मंदल कहते हैं सूरी के चारों और एक पट्टी दिखाई देती है इस सूरी का मुकुट कहते हैं क्या कहते हैं मुकुट कहते हैं इस सूर परिवार है आप देखेगा सूरी के बाद क्या आता है बुद्धर देखने को मिलेगा उसके बाद आईए आप लोग तो आपको सुक्र देखने को म मिलेगा पितवी के बाद मंगल आपको देखने को मिलेगा मंगल के बाद आप देखेंगे कि आपका बेश्टपती हो गया सुक्र हो गया सनी, अरुन, बरुन, यम, यह आप लोगों को देखने को मिलेंगे यहाँ छोड़ी यहाँ आप लोग किलियर समझ रहे होंगे देख लिजे, यह सूर हो गया, उसके बाद आप देखा हैं तो बुद्ध हो गया उसके बाद आप आएंगे, देखिए गोमर हैं ठीक है, यह सुक्र देखने को मिलेगा उसके बाद पितवी का नमबर आता है, यह पितवी है आपका इनका किराम आप लोग जरूर याद रखेगा, कई बार कुश्चन स्कूछ लेता है और पितवी के बाद आप देखिए पितवी है, उसके बाद मंगल देखने को मिलेगा मंगल के बाद आप आए ब्रस्पती देखने को मिलेगा और ब्रस्पती के बाद आप देखेंगे आपको यह ब्रस्पती और इसके बाद आपको यह सनी देखने को मिलेगा और उसके बाद आप आएंगे तो Uranus देखने को मिलेगा और उसके बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा नैब चिवन तो ये भी आप लोग याद रखेगा इनका करम से इनने करम आप लोग याद रखेगा करम से बिलकुल सोरे से आप लोग इस तरह से सूरी के बाद आप देखेंगे सूरी के सबसे पाश ग्रह, बुद्ध देखने को मिलेगा, बुद्ध के बाद सुक्र देखने को मिलेगा, फिर पितवी आपको देखने को मिलेगा, फिर आप देखें पितवी के बाद मंगल आपको देखने को मि अगर हम लोग ग्रह के बार बात करें तो जो पिंड सोर के चारों और अपने दोरी पर निष्चित अंड कार पत पर घूमते हैं, वह ग्रह फ्लेट्ने अगर बात करीं, लाते हैं और इसका अपना प्रिकास नहीं होता है और सूरी के प्रिकास को पितिविंबित करते हैं और सौर परिवार में पितवी को समलित करते हुए आठ ग्रह आप लोगों को देखने को मिलेंगे और सूरी से ही इन्हें उर्जा मिलती है एक तरह से सबसे पहले हम लोग बुद्र को देख लेते हैं क्योंकि सूरी के नजदिक सबसे पास कौन है वुर्द आपको देखने को मिलेगा मरकरी ठीक है सोरी परिवार का चमकीला और सबसे छोटा और सबसे पास ग्रह है और जो पिदे दिन सूरी उदय के से दो घंटे पहले उदय हो जाता है और दो घंटे बाद अस्त होता है यानि कि सबसे पहले उग जाता है और सबसे पहले डूपता है और इसलिए आप लोग इसे भोर का तारा भी कहते हैं और 88 दिन में इस सूरी का चक्कल लगाने के कारण एक भाग सूर की सामने नितांत गरम और पिकास इपतो और दूसरा भाग सदिव अंधकार मर भहेंकर रात्री और भीसर सीत का रहता है। यहाँ जीव, सरष्टी और बनस्पती नहीं है और चंदमा की तरह बुद्ध में भी कलाएं होती है और यहाँ बायु मंडल नहीं है और इसलिए जीवन भी संभव नहीं है। इसलिए सबसे चमकीला ग्रह है और इसे चमकीला ग्रह भी कहते हैं इरोब बासी बीनस देवी की रूप में इसकी पूजा करते हैं और इसका आकार और घनत पितवी के बराबर है और ग्रह की चारों और बायु मंडल है और इसमें सल्फियूरिक एसरी की बादल भी आपको देखने को मिलेंगे या सदेव सूर डोबने की पस्चात पस्चन देशा में और सूर ओगने से पहले पूर्ट देशा में चमकते हुए देखा जाता है और इसे आप लोग संध्या का तारा कहते हैं बुद्ध को आप लोग भोर का तारा कहते हैं सुक्र को संध्या का तारा कहते हैं, ठीक है, morning star सुक्र को कहते हैं, और evening star किसे कहते हैं, सुक्र को, ठीक है, फिर आती है, पितवी का नमबर आता है, तीसरे नमबर पा, ये सौर परिव्यार का एक सदस है, और पितवी की उत्पत्ती सोरे से हुई है, और अपने अंडाकार पर भी घूमती है, और ये फिकास और गर्मी, सूर से प्राप्त करती है, और चंदमा इसका उपगरए है, किसका पितवी का उपगरए क्या है, चंदमा है, ठीक है और मंगल गरए की बात करें, तो पितवी के सबसे निकट, आप लोग देखेंगे पित्वी के सबसे निकट मंगल है और दहकते हुए अंगारी के कारण लाल दिखाई देता है और इस कारण इसे लाल ग्रह के नाम से भी आप लोग जानते हैं इस ग्रह पर बायू मंडल है और सतय का अधिकांस भाग लाल है जो बंजर भूमी को पेदरसित करता है यहाँ चटान और सिलाखंड भी देखने को मिले हैं और अपने अक्ष पर जोके होने के कारण रितू परिवत्तन की कल्पना भी की गई है और फॉमोज डीमोज डीमोज इसके दो उफग्रह आप लोगों को देखने को मिलेंगे फॉमोज और डीमोज तो यह भी आप लोगों याद रखेगा एक बार सभी को देख लिजे उसके बाद फैसे एक ओवर्वीव आप लोगों को दे देंगी सभी गिरहों के बारे में फिर आप देखें कि ब्रस्पत लोगों से ढखा रहता है इसके आप देखें तो अभी बर्तमान में आप देखें इसके 79 यानि कि 89 उपग्रह देखने को मिलेंगे और नए नए खोज होती रहती हैं तो आप लोग जब भी पेपर देने जा रहे हैं उस समय आप लोग करेंट में देख लिया करिएगा और इसलिए कि आप तो कहा जाता है कि आप लोग कम से कम एक निश्वे पर पढ़ते रहा करिएगा और पाइनियर अंतिरिक शवियान द्वारा प्राप्त चित्रों से बिहस्पती पर महानलाल धब्बों की खोज हुई थी जो बोयजर एक के अनुसार यह है असांत बादल है फ तरफीली तरगों की पट्टी है इस चल्ले के अतरिक्त कई चोटे चोटे चल्ले है और इन में चोटे चोटे उलका फिसार या पिंड है जो आप देखेंगे कि अपने अक्ष पर भिनवड करते हुए सनी के आकरशन के कारण उसके साथ गूमते रहते हैं टाइटन सबसे ब असी देखने को मिलेंगे फिर उसकी बाद अरुन का नंबर आता है और इस ग्रह पर ग्यारे घंटे का दिन होता है और दुर्वीन से इसका प्रकास हरे रंगा दिखाई देता है और यहां भी बादल चाहे रहते हैं और इसका वायूमंडल सगन है और यह पश्चम की ओर भ अरुब तक अपनी चार दच्चिन कक्ष में सूरी के सामने रहता है और अरुन की पांच उप ग्रह आप लोगों को देखने को मिलेंगे ठीक है उसके बाद आप देखें कि बरुन का नंबर आता है और इसकी दुरी सूरी के अक्ष पर अंठानवे पर डिगरी जुकी इसके आठ उप ग्रह देखने को मिलेंगे यम कोवेर इसकी कोज 1930 में हुई थी ऐसा अनुमान है कि यह पानी और मेथेन का जमा हुआ है और वरप का गुला है इसका उप ग्रह के रोन इसकी आकार का आधा है और हाले में ही इस ग्रह को कि सेड़ी से बाहर कर दिया गया अब हमारे सौर मंडल में ग्रहों की संक्या आठ रह गई है पहले नो हुआ करती थी ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेएगा इसके बारे में और सौर मंडल का दसबा ग्रह यूएस की नासा अनुसंधान साला ने के बिग्यानियों ने 1987 में सौर मंडल की दसबे काला ग्रह की खोच की थी और यह ग्रह सौरी की परिक्मा 700 वल्सों में पूरा करते हैं और इसके अत्रिक्ष उप ग्रह जो अपने ग्रह के चारों और त हुए हैं और छुद्ग्रे कहलाते हैं इनकी संख्या असंख है जो एक किलूमीटर से छह सो किलूमीटर से अधिक ब्यास वाले तक थे हैं रासिया अनेक नक्षत सम्हों जैसे मेज बिसब मित्थों करक सिंग कन्या तुला विस्चक धन मकर कुम्र और में देखने को मिलेंगे पुच्छल तारे लंबी पूच वाले गैसी ये पदार्तों के बने होते हैं निहारिकाएं चमकीली गैसी ये रासिया तार की ये सम्हों के समान जो तिसमय पिकास पुंज तथा उलकाओं जो तूटने वाले तारे भी कहलाते हैं सौर परिवार के ही इस अभी सदस आपको मिलेंगे और जो एम है ना इसे आप देखे 2006 में ग्रह की सूची से हटा दिया गया था और इसने अंतराष्टी खागोल संग के द्वारा जो परिवासा रखी गई है उस परिवासा के साब से सही नहीं था ग्रह होने की आवा सकताओं को पूरा नहीं करता था और आई आई यू द्वारा सब्दी की परिवासा की अनुसार आप देखेंगे ग्रहों बॉने ग्रह और चोटे और सौर्ग मंडल निकायों में बरगी कित किये गया है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा तो 2006 में से हटा दिया गया था अब एक बार हम सभी ग्रहयों के बारे में जरूर बात कर लेते हैं क्योंकि इनसे कुछन्स पूछे जाते हैं आपकी परिक्षा में तो सबसे पहले हम लोग सूरी भगवान के बारे में बात करते हैं देखिए यहाँ आप लोग आ जाईएग ठीक है और यह आप लोग देखेंगे क्या सूरी भगवान अगर आप लोग देखें तो यह आप लोगों को सूरी भगवान दिखाई दे रहें इसमें ठीक है और ब्यास अगर इसका कितना बता है 13,92,200 किलो मीटर देखने को मिलेगा पितवी की तुल्ला में सूर का 110 गुन जा उत्पन होती है इसमें हाइडोजन सबसे जानदा देखने को मिलेगे 71% और हीलियम 26.5% कार्बन 1.5% नाइटोजन आप दे ऑक्सीजन और अधर गैसें आप देखेंगे 1% है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा और सूरी की रोसनी को पितवी पर पहुंचने के लि बात करते हैं बुद्ध ग्रह के बारे में तो बुद्ध ग्रह सबसे छोटा और सूरी की निकट आप लोगों को देखने को मिलता है और बुद्ध ग्रह सूरी की परिक्मा कितने दिनों में करता है और अपनी परिक्मा अपनी धुरी पर घुडन कितने दिनों में करता है य और आकार बनावट में ये लगबख पितवी के जैसा ही है और इसलिए सुक्र को पितवी की बहन भी कहते हैं आप लोग और सुक्र का वाईवंडल CO2 से भरा हूँ है कारवंडाई उक्साइड से जो की लगबख 97% यहां देखने को मिलेगी और सूरी की पूरी परिक्मा करने म इसे 255 दिन लगबख और सुरी अपने सुक्र अपने अक्षपर एक चक्र घूमने में 243 दिन लगाता है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा उसके बाद आप देखिए पितवी का नंबर आता है जिस पर हम लोग रहे रहे हैं और इसे सुरी के परिक्मा करने में 365 दिन 6 घंटे 48 मिनिट लगते हैं और 45 दिसंबल उइंक्याबन सेकेंड लगते हैं तो यह से को कभी आप देखिए बैसे आप देखेंगे कि एक राउंड फिगर में कम ही पूछे जाते हैं बिलकुल एक सीधा सा कुश्चन्स दे देते हैं आपको 365 दिन 6 घंटे 4 घंटे इस तरह लेकर फिर भी आप लोगों से इस तरह का कुश्चन्स पूचता है तो पूरा आप लोग याद रखिएगा सूरी की परिक्मा पितवी कितने टाइम में पूरा करता हैं 365 दिन 6 घंटे 48 मिनिट 45.59 का समय लगता है और पितवी को अपने अक्ष पर घूमने के लिए कितना समय लगता है 23 घंटे 56 मिनिट का समय लगता है और पितवी अपनी अक्ष पर 23.5 डिगरे जुकी हुई है और पितवी को आप लोग नीला ग्रह भी कहते हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं 81% पितवी के हिस्से पर पानी ही पानी आप लोगों को देखने को मिलता है ठीक है और पि लाल आरन ओक्साइड के कारण लाल दिखाई देता है और लाल ग्रह भी आप लोग कह देते हैं मंगल को सुरी की पूरी परिक्मा करने में 687 दिन लगते हैं 687 और अपने अक्ष पर गूमने में 24.6 घंटे लगते हैं ऐसे तो मंगल के दो ग्रह हैं फोगोस और डीमोस आप पर ना दीन गुना दिखें समझ रहे हैं जो मांट एवरिश्ट हम लोग देखते हैं न कहां है आपका नैपाल में है न उसी की बात हुरी है फिर आप देखते हैं कि ब्रसपती आता है आपका और ब्रसपती सभी ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह है ही ठीक है और पित्वी ग्रह का ताबमान 130 degree Celsius है, किसका बहस्पती के ग्रह का, तो यह भी आप लोग, सूर की पूरी परिक्मा करने में इसे 12 बरसों का समय लगता है, कितना 12 बरसों का, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, उसके बाद सनी का नमबर आता है, सूर से दूरी के अनुसाल सनी छटे स् सनी के उग्रह अगर आपको बताएं तो 82 है, जैसा कि आपको बताएं सबसे बड़ा इसका टाइटन है, आरोन, फिर आपको आरोन देखने को मिलेगा, साथवा यह आकार में तीसरा है, वैसे आप देखेंगे दूरी में, साथवा है, सूर से दूरी में, साथवा नमबर पा इसे हरा ग्रह भी कहते हैं अरून को आप लो यूरेनस को और अरून ग्रह के कुल आप देखे 27 ग्रह हैं इनकी खोज होती रहती है तो आप लोग जब पेपर देने जा रहे हैं उस समय देखिएगा अरून ग्रह को अपनी अप्छे में पूर्फ से पश्चिम की तरफ घड़ होने के कारण बरून ग्रह सबसे ठंडा ग्रह है और सूरी का पूरा एक चकल लगाने में बरून ग्रह को कुल 165 साल लगते हैं अगर आप सोचे कि यहां आप देखे 165 साल लगते हैं अगर सूर की परिक्मा नेप्चिम को करना होता है तो यह भी याद रखिएगा और आप आपको एक बार बहर बता देता हो कि अगर आप से सूर से दूरी के क्रम में ग्रहों के नाम पूचे तो पहले पर बुद्ध, दूसरे पर सुक्र, तीसरे पर पित्वी, चौतरे पर मंगल, पांचवे पर विस्पती, छटे पर सनी है और साथवे पर अरून है, आठवे पर आपको एक लिए, आकार के अगर पूचे आप से तो पहले पर बुरस्पती है सबसे बड़ा, फिर दूसरे पर सनी है, तीसरे पर अरून है, चौतरे पर बरून है, पांचवे पर पित्वी है, छटवे पर सुक्र है, और साथवे पर मंगल है, और आठवे पर बुद्ध है और आंत्रिक ग्रह किने कहते हैं बुद्र, सुक्र, पित्वी, मंगल को आप लोग क्या कहते हैं बुद्र, सुक्र, पित्वी, मंगल इन्हें आप लोग आंत्रिक ग्रह कहते हैं बाहे गिरा है किने कहते हैं बरस्पती, सनी, और अरुन, यूरेनस और नेप्चुन यानि की बरुन को ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखेगा और इस तरह से आप देखेंगे कि आपका सौर्मनडल बाला चेप्टर भी कबर हो जाता है कुछ आपके सुझावा हों सवाल तो आप लोग जरूर बताईएगा उन पर भी हम लोग बात करते रहेंगे और अंगली क्लास में हम लोग पित्वी की जो गतियां है उनके बाले में बात करेंगे पित्वी जो गती करती है ना उसकी जो गतियां है उन पर हम लोग बात करेंगे